तो हेलो दोस्तों, एक नई वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो आज जो है मैंने अपने घर की ये भट्टी, जो चूल्हा भी बोलते हैं इसको, तो ये मैंने निकाला है और मैं आपको बताऊंगा इसमें क्या-क्या आपको करवाना चाहिए। तो जब हम लोग ने इस भट्टी को ख़रीदा था तो दोस्तों हम लोग को कुछ इस तरीके का इसका पाइप मिला था और ये नोज़ल इसमें यहाँ लगा हुआ था। तो अक्सर होता ये है, जैसे आपने यहाँ पे डेग रखा, कोई बड़ा डेगचा, तो उसकी जो गैस यहाँ से निकलती है, आग जलती है, तो उसकी आँच जो है यहाँ तक पहुँच जाती है। तो आप लोग देख सकते हैं ये पाइप कितना सॉफ्ट है। तो इस तरीके के पाइप जो होते हैं बिल्कुल हमें अपने चूल्हे में इंस्टॉल नहीं कराने चाहिए, क्योंकि ये जो है पिघल के इससे हादसा भी हो सकता है, गैस लीक हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। तो गैस का मामला जो होता है काफ़ी रिक्सी होता है। तो दोस्तों हमने अपने चूल्हे में इस समय करवाया क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे कि हम लोग को ये वाला फिटिंग में पाइप मिलता था, तो हम लोग ने इस पाइप को नोज़ल से यहाँ से हटवा के पूरा आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पे बड़ा करवा लिया है। तो जो चूल्हे की आँच है हमारे पाइप तक नहीं पहुँचेगी। और सेकंड जो मैं आपको बताऊंगा, तो हमने अपने पाइप को भी चेंज करवाया है। तो आप लोग ये देख सकते हैं पाइप हमारा कितना हार्ड है और ये पाइप जो है हमारा आईएसआई मार्क वाला है। तो आप लोग देख सकते हैं, ये मैं आपको दिखाता हूँ अभी इसे मार्क और इसकी थिकनेस इस पर सब लिखा हुआ है। ये कंपनी का पाइप है। तो गैस का जो भी आप अगर कोई काम करवाते हो तो कंपनी का ही करवाएं, कोई भी इसमें लोकल वर्क ना करवाएं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों। और इस पाइप के साथ हम लोग को कुछ इस तरीके का रेगुलेटर देखने के लिए मिलता था। तो ये आसानी से जो था टाइट नहीं होता था और इसमें बहुत टाइम भी लगता था इसको सेट बैठाने के लिए। तो हम लोगों ने करा ही है अपने इसको जो था हमने इसको चेंज करवा के हमने अपना गैस वाला रेगुलेटर इसमें लगवाया जो इन्हीं कामों के लिए है। ईज़िली ये देखिए आप लोग फिट हो जाता है। और यहाँ पे इसका नोज़ल है, कोई भी निकलने का इसमें डर नहीं रहता हम लोग का। तो ये हमारी गैस की फिटिंग का है। तो आप लोग देख सकते हैं पाइप, अगर आप इसमें बड़ा डेगचा रखते हैं यहाँ तक लमसम आएगा तो उसकी आँच जो है वहीं तक रहेगी, इससे ज़्यादा यहाँ तक नहीं बढ़ेगी, क्योंकि ये पाइप जो है कंपनी का पाइप है। आप भी ये देख सकते हैं, ये भी कंपनी का प्रेशर वॉल है। तो इस तरीके के हम लोग को यूज़ करने चाहिए गैस चूल्हे के लिए। और आप लोग देख पा रहे होंगे ये जो है ये बहुत जल्दी भी ख़राब हो गया था, तो एक दो बार में ही इसको हम लोग ने रिप्लेस तुरंत करवाया। और हमने ये रॉड यहाँ पे पड़वाई इतनी लंबी। तो आपके अगर चूल्हे में भी ये ऐसा ही कुछ काम है तो आप लोग तुरंत उसको चेंज करवा दें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। और पहले जब हम लोग करवाते थे, जैसे कोई इस पे हुआ तो इसके ऊपर कपड़ा डालना पड़ता था पानी भिगो कर, ताकि ये जो पाइप है गर्म ना हो। तो आप लोग देख पा रहे होंगे ये पाइप जो है काफ़ी अच्छा है। अगर दोस्तों आप लोग को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you for watching video.